हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। दोस्तों, मॉप अप राउंड और स्ट्रे वैकेंसी राउंड के लिए एक नया नोटिस जारी हुआ है एमसीसी के तरफ से और बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। इसमें कुछ नए नए रूल्स और रेगुलेशंस के बारे में कहा गया है। तो आइए उसको समझते हैं और पता करते हैं कि कौन से ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो मॉप अप राउंड के लिए रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और कौन ऐसे हैं जो नहीं कर सकते हैं और कौन से ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनको सीधे ही स्ट्रे वैकेंसी राउंड में पार्टिसिपेट करने का मौका मिलेगा। दोस्तों, इस नोटिस की अगर बात कहें तो इसमें कहा गया है कि वो वो स्टूडेंट्स जिन्होंने रजिस्टर किया है राउंड टू में और वो फ्री एग्ज़िट ले रहे हैं, यहाँ तक कि चूँकि राउंड टू का रूल था कि जो लोग राउंड टू में सीट अलॉट हो जाएगा और वो नहीं लेंगे तो उनको उनकी फ़ीस जो है वो ज़ब्त कर ली जाएगी। ऐसे स्टूडेंट्स जिन्होंने राउंड टू में रजिस्टर्ड हुए थे लेकिन अपनी फ़ीस ज़ब्त करा लिए लेकर फिर से मॉपअप राउंड में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो वो वो रजिस्ट्रेशन फिर से कर सकते हैं। हालांकि जिन्होंने राउंड टू में एडमिशन ले लिया है तो वो मॉपअप राउंड के लिए यानी एलिजिबल नहीं होंगे, चाहे वो सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ हों या ऑल इंडिया कोटा के तहत हो, कोई भी ऐसे जिन्होंने राउंड टू में रिपोर्टिंग कर ली है उनके अब मॉपअप राउंड और स्ट्रे वैकेंसी राउंड में पार्टिसिपेट करने का मौका नहीं मिलेगा। तो ये इम्पॉर्टेंट है जो जिसको याद रखना, जिनको ध्यान रखना आपके लिए ज़रूरी है। वहीं अगर हम लोग बात करते हैं मॉपअप राउंड के लिए, तो मॉपअप राउंड के लिए फ्रेश जो चॉइस फिलिंग रजिस्ट्रेशन है वो कौन करेगा? वे स्टूडेंट्स करेंगे जो ऑलरेडी फॉरफिट करा चुके हैं फ़ीस के साथ, तो वो फिर से रजिस्ट्रेशन करेंगे और फिर से जो फ्रेश चॉइस फिलिंग है मॉपअप राउंड के लिए वो भी करेंगे। साथ ही जो पब्लिकेशन ऑफ रिजल्ट होगा मॉपअप राउंड का वो वेबसाइट पे आपको जारी कर दिया जाएगा, ये आप सबको पता है। साथ ही बात करें रिपोर्टिंग की, तो जो मेडिकल कॉलेज हो या डेंटल कॉलेज हो वो मॉपअप राउंड के उनको रिजल्ट आने के बाद ही आपको जो है रिपोर्टिंग करनी है। फाइनल स्ट्रे वैकेंसी राउंड के लिए तो इसमें पहला पॉइंट ये है कि all India quota stray vacancy round for state contributed seats will be conducted by MCC of DGHS, यानी जो ऑल इंडिया कोटा का स्ट्रे वैकेंसी राउंड है वो भी कंडक्ट किया जाएगा एमसीसी के द्वारा। और नेक्स्ट पॉइंट जो कहा जा रहा है उसमें कह रहा है will be conducted, यानी stray vacancy round will be conducted by based on the eligibility condition of the all India quota central institutes और यूनिवर्सिटी और AIIMS, JIPMER, BSc nursing courses, यानी जो ऑल इंडिया कोटा का जो स्ट्रे वैकेंसी राउंड है वो भी कंडक्ट किया जाएगा बेस्ड ऑन द कंडीशन, यानी all India quota central institutes जितने भी हैं उनके बेसिस पे, यानी उन उनके लिए जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है उसके बेसिस पे ही स्ट्रे वैकेंसी राउंड को भी कंडक्ट किया जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट में कहा जाता है कि for deemed universities the stray vacancy round will be conducted by the respective deemed university, यानी जो डीम्ड यूनिवर्सिटीज़ हैं उनका जो स्ट्रे वैकेंसी राउंड है वो खुद ही कंडक्ट करेंगे। ये स्पेशल एक रूल है, ये कह लें कि एमसीसी की तरफ से गाइडलाइन है।
और there will be no fresh registration of candidates in final stray vacancy round, यानी स्ट्रे वैकेंसी राउंड के लिए जो रजिस्ट्रेशन है वो फ्रेश नहीं किया जाएगा। जिन बच्चों ने भी जो मॉपअप राउंड में पार्टिसिपेट किया है और उन्हें स्ट्रे वैकेंसी राउंड में जाना है तो उनके लिए रजिस्ट्रेशन नहीं है। डायरेक्टली आप स्ट्रे वैकेंसी राउंड में फ्रेश रजिस्ट्रेशन नहीं कर सकते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट बात है, आपको ध्यान देना है। कुल मिला के अगर आप कंक्लूजन निकालेंगे तो वो ये है कि मॉपअप राउंड में जो भी बच्चे रजिस्ट्रेशन करेंगे वो अपने आप से एलिजिबल हो जाएंगे स्ट्रे वैकेंसी राउंड में, अगर वो मॉपअप राउंड में सीट नहीं पाते हैं। यानी अगर सीट मिल जाती है तो फिर आप अपने आप से बाहर हो जाते हैं स्ट्रे वैकेंसी राउंड से, लेकिन अगर आपको सीट नहीं मिलती है तो आपको स्ट्रे वैकेंसी राउंड के लिए अलग से रजिस्ट्रेशन करने की ज़रूरत नहीं है, पहली बात। दूसरी बात यह है कि जिन बच्चों ने भी राउंड टू में रजिस्ट्रेशन कराकर वापस आए हैं, यानी उन्हें सीट मिली थी और वो वापस मॉपअप राउंड में आना चाहते हैं, तो उनके फ़ीस जब्त कर ली जाएगी और उनसे उन्हें फिर से रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा नई फ़ीस के साथ, यानी जो फ़ीस होगी रजिस्ट्रेशन की वो फ़ीस देनी पड़ेगी। तो ये दो इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिसे आपको ध्यान रखना ज़रूरी है। जैसे कि आपको पता है कि मॉपअप राउंड जो है वो 10 मार्च से स्टार्ट हो रहा है, तो ये टाइम टेबल या शेड्यूल जो आपके पास होगा ही नहीं है, तो इसे आप स्क्रीनशॉट करके रख लें फर्दर इन्फॉर्मेशन के लिए। तब तक के लिए जो भी एमसीसी की नोटिफिकेशन थी वो हमने आपको बताया। वीडियो पसंद आई हो, इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और हो सके तो दूसरों तक ज़रूर शेयर कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।